Chhath Puja दो हज़ार बाईस Day three ritual vlog। सुबह के चार बजे, सुबह चार बजे भोर में, जबकि अंधेरा ही होता है, कुछ साफ दिखाई नहीं देता, लोग घर से निकल जाते हैं पोखर, तालाब, नदी के लिए घाट पर। ये जाते हुए इस घाट पे इंतज़ाम किया गया है। ज़्यादातर जगहों पे ऐसे इंतज़ाम किए जाते हैं। लाइट की व्यवस्था है, सिक्योरिटी की सिक्योरिटी का प्रबंध है, टेंट लगाया हुआ है और माइक की व्यवस्था है। जगह जगह लाइट और बहुत सारे लोग मौजूद हैं। ये किनारे से जाते हुए, जैसा हमने शाम को देखा था, नहर के साथ बना हुआ रास्ता और उस पर चल के जाते हुए लोग, और हम भी जा रहे हैं। तो ये किनारे किनारे काफ़ी लोग जमा है, जैसे कल शाम को जमा थे। और ये मैं, जैसा कि मेरा चेहरा कम ही आता है, ये सब लोग किनारे पर बैठे हुए हैं। कुछ लोग पूजा अर्चना के लिए अपनी वेदी को सुरक्षित रखते हुए, और फिर ये वही जमावड़ा जो इस घाट पे लगा हुआ है इस छठ पर्व को देखने के लिए। छठ पर्व में देखने के लिए कुछ खास तो नहीं होता, लेकिन पूजा, श्रद्धा, अर्चना, सूर्य भगवान की पूजा, पानी में खड़े रहना और दीप दीप जलाना, फल वगैरह और ये सब काफ़ी लुभावना होता है। इस तरीके से लोग किनारे पे बैठे हुए सब इंतज़ार कर रहे हैं कि कब उनका वक्त आए और वो पानी में जाएं, सूर्य देवता की पूजा करें। तो सिर्फ सूर्य देवता की पूजा करके ही पर्व संपन्न होता है। धूप दीप जलाते हुए दीप को घी के साथ जलाया जाता है, जो कि शुद्ध होता है। जैसा हमने पहले बताया था, सारी चीज़ें शुद्ध होती हैं, खान से लेके पकवान तक, बर्तन सब कुछ शुद्ध, कपड़े भी नए और हर चीज़ नई।
ये चारों तरफ से घुमाते हुए आपको नज़ारा दिखाते हुए कि किस तरीके से लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं और किस तरीके से पूजा की तैयारी कर रहे हैं। हमारा भी दीप एक सबसे बड़ा दीप और उसके साथ साथ पांच छोटे दीप, उनको भी घी डाल के जलाया जा रहा है और जलाने की कोशिश की जा रही है। हमारे साथ साथ सभी की लगभग एक ही तरह की वेदी बनी हुई है और सबके पास एक ही तरह के दीप हैं। कुछ लोगों ने मोमबत्तियां जला रखी है, तो चलिए वो भी एक तरीके से मान ही लिया जाएगा, लेकिन मोमबत्तियां अच्छी नहीं होती। तो ये आपके सामने नज़ारा छठ पर्व तीसरा दिन। सूर्य देवता की पूजा तो दो ही दिन की जाती है, लेकिन एक दिन घिया की सब्जी खाकर ही शाम को उपवास किया जाता है, दूसरे दिन मीठा खाया जाता है और तीसरे दिन ये कार्यक्रम होता है। शाम के समय वो और सुबह के समय ये। अब यहाँ भी अगरबत्तियाँ हैं और अगरबत्तियों को जैसा कहा था कि बांस जलाने की परंपरा नहीं है हिंदू धर्म में, तो इसलिए बांसों का निषेध है। अगरबत्तियाँ बांस होता है तो इसलिए बांस का उपयोग ना करें। जो भी इस चीज़ को देख रहे हैं वो इस चीज़ का ध्यान रखें।
नमस्कार दोस्तों, जैसा कि मैं लास्ट वीडियो में बताया था कि आज हम फर्स्ट मेरा फर्स्ट छठ है, छठ पूजा जो हमारे घर में हुई है और यूपी बिहार का यह बहुत बड़ा पर्व है जिसको कि बड़े धूमधाम से मचाया जा मनाया जाता है। दिवाली और दिवाली के बाद जो छठ पूजा है, छठ पूजा की मान्यता सभी त्योहारों में सबसे ज़्यादा होती है, सबसे ज़्यादा कठिन माना जाता है और सबसे ज़्यादा इसकी गरिमा होती है और दो तीन दिन तक उपवास रखने का इसमें प्रचलन है। और आज इस घाट पे आए हैं जो कि सुबह सुबह चार बजे के आसपास भोर में, जो कि भिनसहारे यूपी में भोर भिनसहारे इसको नाम दिया जाता है, तो ये हम आए हैं। और शाम का जिस तरीके से था कि पानी में थोड़ी देर खड़ा होना था जब तक सूरज छिपता नहीं है, और उसके बाद फिर घर गए, फिर सुबह वही चीज़ दोहराई जा रही है। और यहाँ पे जब तक सूर्य नहीं निकलता तब तक पानी में खड़े रहना है, तो काफ़ी ठंड भरा माहौल होता है। सर्दियों के समय में बड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन फिर भी हम यहाँ पे आए हैं और इसको शूट करने के लिए, क्योंकि फर्स्ट त्यौहार है तो हम सोच रहे हैं कि इसको शूट करें और लोगों को भी बताएं। हालांकि बहुत वीडियोस बन चुकी हैं इस पर्व के ऊपर, लेकिन फिर भी हम इसको अपने तरीके से दिखाने की कोशिश करते हैं। थोड़ा सा क्रिएटिव करने की कोशिश की है, लेकिन कोशिश करते हैं कि और अच्छे से अच्छा हो। और ज़रा ये कैमरा उधर घुमा के दिखा दो कि किस तरीके से ये लोग अपने घाट पे बैठे हुए हैं, अपने दिए को जलाते हुए, दिया जो कि बुझना नहीं चाहिए, और इसको जलाते हैं और फिर अर्घ देते हैं। और ये जो ईख वगैरह इस में गाड़ी गई है, इस ईख का भी काफ़ी महत्व है और इस ईख का ज़रूरी है इसमें होना। हालांकि कई सारे फल होते हैं, लेकिन फिर भी इन फलों में ईख जो कि पानी में गाड़ा गया है, इसकी महानता बड़ी बड़ा ही महत्व है। और कई सारे फल होते हैं, काफ़ी बड़ा खर्चीला त्यौहार होता है और काफ़ी ज़्यादा इसमें मशक्क़त होती है, काफ़ी ज़्यादा लोग एंगेज रहते हैं, काफ़ी ज़्यादा घर के पूरे परिवार और सब इसमें लिप्त रहते हैं। तो जैसे कि एक व्यक्ति ने मेरे फेसबुक पोस्ट में मिला था कि इसमें सभी चीज़ें शुद्ध होती हैं, खान पकवान शुद्ध होता है, वस्त्र शुद्ध होते हैं, हर चीज़ शुद्ध शुद्ध होती है और पर्व भी शुद्ध है। तो सूर्य भगवान के इस पर्व को लोग अच्छे तरीके से मना रहे हैं यहाँ पे। तो आप घाट पे देख ही रहे होंगे और हम खड़े हैं इसकी कवरेज के लिए। आप तक अभी जैसे दिन शुरू हो जाएगा तो फिर हम और भी वीडियोस बनाएंगे और आपको और चीज़ें दिखाने की कोशिश करेंगे किस किस तरीके से क्या है। तो तो जिस तरीके से अभी लोग यहाँ पे आप पीछे देख रहे होंगे कि पीछे और अभी से लोग पानी में जा चुके हैं और जो लोग जिसकी क्षमता कम है वो अभी थोड़ी देर में जाएंगे, थोड़ा सूर्य उगने लगे उस वक्त। तो मेनली सूर्य उगते हुए का, सूरज छिपते हुए का इसमें आ, हमें इंतज़ार करना होता है। तो उसी तरीके से हम अभी आपके सामने इस सभी चित्रों को प्रस्तुत करते हुए, एडिटिंग में थोड़ा टाइम लग सकता है, थोड़ी वीडियो लेट आई है आई होगी, लेकिन क्या करें कि अभी जिस हिसाब से हमारे पास रिसोर्सेज हैं, क्योंकि आउटडोर में या रिमोट में एडिटर और ये सारी चीज़ें जा पाना मुश्किल है, तो मैं ही वो सारी चीज़ें करनी है, तो वो सारी चीज़ें। और ये अभी आपको कुछ गाने जो लोकगीत हैं उनको सुनाते हुए।
छठी मैया बोलेली तड़पी के के सैया भरावा
अब ये लोकगीत लोकगीत के साथ हम अपनी फ़ोटोग्राफी शुरू करते हैं, क्योंकि इसका व्लॉग भी बनाना है, इसीलिए हम जितने हो सके उतने एंगल से वीडियो को शूट करने की कोशिश करते हैं।
ये देखिए, ये अब हम दीपक का चित्र ले रहे हैं और जिन्होंने भी वेदी बनाकर और दीप जलाकर किनारे पे इनको रखा हुआ है, उन सब का एक बड़ा लुभावना सा दृश्य है। हम यहाँ से लेके वहाँ तक, जहाँ तक भरसक कोशिश है कि हम सभी की कवर करें। अब ये पानी में जाकर ईख को गाड़ते हुए, जिनकी ईख गिर गई थी वो अपने ईख को दोबारा गाड़ रहे हैं। और फिर से ये दृश्य घाट के किनारे का, पोखर के किनारे का, और उस और उस घाट उस पोखर के किनारे खड़े हुए ये सारे लोग और ये ईख। और इसके साथ ही अब कुछ एक एक करके औरतें पानी के अंदर जाने लगी हैं, पानी के अंदर खड़े होने की शुरुआत कर दी है उन्होंने। और इन वेदियों का, इन दीपों का, इन फलों का आप ये कितना सुंदर नज़ारा देखिए कि कितने अच्छे लग रहे हैं। जैसे हम दीपावली के पर्व पर इन दीपों को देखते हैं जगमगाते हुए रंग बिरंगे, उसी तरीके से यहाँ भी आपको एक नज़ारा देखने को मिल रहा है। तो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी सुखद है। हमें इसे फिल्माते हुए भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो ये जिनकी ईख गिर गई थी वो अपनी ईख को दोबारा गाड़ने की कोशिश करते हुए औरतें पानी में जाने लगी हैं, जाना शुरू कर दिया है उन्होंने। हमारे लोग अभी बैठे हुए हैं, इंतज़ार कर रहे हैं। कई लोग फ़ोटो खींचते हुए, कई लोग वीडियो बनाते हुए अपनी यादों को संजोने के लिए। तो अब एक एक करके लोग जाने लगे हैं और ये दीपक को आप देखिए कि किस तरीके से जगमगा रहे हैं और हमें इन्हें फिल्माते हुए भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब हमारे लोग भी धीरे पानी में जा रहे हैं और ये देखिए, ये ईख जो गिरी हुई थी उसको खड़ा नहीं कर पाए, तो इसलिए उसको वहीं पे लटा दिया गया है ताकि कम से कम वो आधा पानी में और आधा बाहर रहे। पानी के या पोखर के काफ़ी अंदर जाकर करना होता है, तो जहाँ तक भरसक कोशिश है वहाँ तक जाए जाएगा। और ये चार पांच डुबकियाँ लगाकर एक तरीके से स्नान की अनुभूति हुई।
और उसके बाद हाथों में अगरबत्ती लेकर ये खड़े होंगे, जो कि सूर्य देवता को नमन करने के लिए होगा। इसकी शुरुआत वही टीके से होती है, आंचल में टीका और माथे पे सिंदूर, जो कि नाक तक जाता है। नाक से लेके माथे से लेके पूरी मांग और मांग भी पीछे तक। तो ये काफ़ी नई और अनोखी चीज़ है। जो लोग यूपी बिहार से नहीं हैं वो ये देखकर थोड़ा सा आश्चर्य में पड़ते हैं, लेकिन परंपरा है तो उसको तो फॉलो करना ही है। तो ये फिर अब पानी के अंदर जाते हुए और पानी के अंदर जाकर फिर वही आराधना औरतों के साथ मिलकर खड़े होकर धीरे धीरे पौ फटने लगी है और हल्का सा उजाला आने लगा है। छः बजे के आसपास का टाइम है, जो कि सूर्य देवता के निकलने का वक्त है। और ये देखिए कि औरतें धीरे धीरे पानी में जा रही हैं, जिनको की पूजा करनी है, और उसके रिश्तेदार और उसके जानने वाले लोग ये किनारे पर बैठे हुए उनको देख रहे हैं।
तो दोस्तों हम फिर से आगे आपके सामने, और पीछे आप देख रहे होंगे कि जैसे औरतें पानी में खड़ी हैं और सूर्य देवता के निकलने का इंतज़ार कर रही है। और उसके बाद फिर ये पानी से बाहर आएंगी और फिर अपनी जो नॉर्मल पूजा होगी वो होगी। तो अभी ये सूर्य देवता के लिए जो छठ पूजा का जो प्रावधान है उसके लिए ये पानी में खड़े होकर अर्घ दे रही हैं, पूजा कर रही है। और नहाना पड़ेगा, उस पानी में मुझे भी जाना पड़ेगा, मुझे भी नहाना पड़ेगा। तो अभी थोड़ी देर में हम नहाएंगे भी। और आप देख रहे होंगे कि सुबह से चार बजे से औरतें इस पानी में खड़ी रहती हैं। तो सर्दी के समय पानी काफ़ी ठंडा होता है और पानी ठंडा होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। और त्योहारों के बजाय, क्योंकि और त्योहारों में आदमी घर में भी रहता है और सर्दी में वो ठिठुरता नहीं है, लेकिन यहाँ पे ठिठुरना ज़रूरी है। कष्ट जितना ज़्यादा होगा, पूजा उतनी ही ज़्यादा सफल होगी, मतलब संघर्ष जितना ज़्यादा होगा और सफलता उतनी शानदार होगी। तो इस फिलोसफी पे ये पर्व टिका हुआ है शायद, तो we can't comment anything. यही है, अभी दिन निकल जाएगा ढंग से, पूरा उजाला हो जाएगा तो फिर और सारी आपको तस्वीरें दिखाई जाएंगी और बताया जाएगा। और अभी फ़िलहाल के लिए इतना ही, फिर हम जा रहे हैं नहाने, और हो सकता है कि हमारे कैमरा मैन हमें शूट करे और मतलब वीडियो शूट करे मेरा, तो इसके बाद देखते हैं और फिर मिलते हैं।
तो ये औरत का भाई, मतलब मेरी वाइफ का भाई, और ये पूरे पोखर का नज़ारा देखिए। उजाला काफ़ी हो चुका है, सब कुछ साफ साफ दिखने लगा है, अंधेरा ख़त्म हो चुका है और ये लोग अभी भी वहीं बैठे हुए हैं। वीडियो काफ़ी अच्छी आ रही है। पहले रात में थोड़ा सा मुश्किल था, लेकिन दिए के होने की वजह से भी वीडियो काफ़ी अच्छी आ रही थी।
तो ये नज़ारा अब दिन का, जो कि सुबह हो चुकी है, भोर हो चुकी है, और ये लोग उनको देखते हुए, ये फिल्म आते हुए, फ़ोटो खींचते हुए, और काफ़ी लोग इसको देखते हुए। अंदर कुछ लोग हैं जो नहा रहे हैं, मौज मस्ती भी कर रहे हैं, और औरतें किनारे पे खड़े होकर पूजा अर्चना करते हुए। हमारी एक भी थोड़ी सी ढह गई थी, तो इसलिए हम उस एक को ठीक करते हुए ताकि वो गिरे ना। और मैं भी पानी में जाने की कोशिश करूँगा, और कोशिश नहीं, पानी में जाना ही पड़ेगा। तो कोशिश करते हैं और देखते हैं कि कैसा है पानी का टेम्परेचर, तापमान। ये देखें लोग किस तरीके से सेल्फी खिंचाते हुए, कुछ वीडियो कॉल करते हुए, जैसे कल शाम को कर रहे थे, और इंतज़ार करते हुए।
तो दोस्तों ये देखिए, ये है नज़ारा जहाँ पे लोग यहाँ से पानी से ये इस तरीके से दिखाई देता है। मैं मुझे भी स्नान करना था, काफ़ी ठंड है। और ये नज़ारा जो है पूरे घाट का है। तो ठंड बढ़ती जा रही है, जैसे जैसे दिन निकलता है वैसे वैसे ठंड बढ़ती जाती है। और ये घाट का नज़ारा पानी के अंदर से, एंड this is.
और ये औरतें, हम इनके थोड़ा सा नज़दीक जाने की कोशिश करेंगे और नज़दीक जाकर आपको ये पिक्चर दिखाते हैं। ये इनके पीछे से मैं थोड़ा सा पानी में से निकलूँगा।
और फिर इसको फिल्माने की कोशिश करूँगा। ये देखें कि किस तरीके से बच्चे पानी में कूद कर जा रहे हैं और नहा रहे हैं। नहाने से थोड़ा पानी मटमैला हो सकता है क्योंकि कीचड़ है अंदर, मिट्टी भी है। और ये देखिए कि लोग बेसब्री से इंतज़ार करते हुए बैठकर इस नज़ारे को देखते हुए इनको भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। धूप दीप अभी तक जल रहे हैं। मैं पानी के अंदर था, अभी बाहर आया हूँ ताकि मैं गिम्बल लेकर और उसको वीडियो बना सकूँ, जिसको शूट कर सकूँ। तो ये देखिए हमने शूट किया और किनारे से लेकर हम अब बीच में जाएंगे और बीच में देखेंगे किस तरीके से कैसा नज़ारा दिखता है इसके यहाँ बीच से। तो बीच एक्चुअली समुद्र का किनारा होता है, लेकिन हम पोखर के बीच जा रहे हैं तो वो भी एक बीच है। तो देखिए कितना सुंदर और काफ़ी स्लोली स्लोली हम अंदर जा रहे हैं और काफ़ी अच्छा लग रहा है। बच्चे खेल रहे हैं, पानी में नहा रहे हैं और मौज मस्ती करते हुए। और किनारा किनारे का कोई जवाब नहीं।
पूरा घाट जो जहाँ पे छठ पूजा मनाई जा रही है एंड हम हैं पानी के अंदर और ये पीछे लोग पूजा के लिए है और हम घाट के अंदर पानी में नहा रहे हैं। और ये देखिए किस तरीके से कितना सुंदर नज़ारा है एंड छोटा सा घाट है लेकिन फिर भी अच्छा है।
ये देखिए कि किस तरीके से लोग यहाँ पे खड़े हुए हैं। औरतें एक कतार में हाथों में अगरबत्ती लेकर सूर्य देवता की अर्चना करते हुए, उनको नमन करते हुए, उनकी पूजा करते हुए और कमर पर पानी में खड़े रहने का प्रचलन है। और ठंडी में, ठंडे पानी में काफ़ी मुश्किल हो जाता है, शरीर ठिठुरने लगता है, लेकिन पूजा तो पूजा है। तो देखिए एक कतार से एक एक कतार बनाए हुए हैं और हम उन कतार को फिल्मा रहे हैं और उनके नज़दीक, काफ़ी नज़दीक जाकर इस फिल्म को, इस वीडियो को बनाने की कोशिश करते हुए।
भाई गांव का माहौल है तो थोड़ा सा हमें सतर्क रहना पड़ता है, लेकिन फिर भी ये लोग काफ़ी कोऑपरेटिव दिख रहे हैं, हालांकि कोई दिक्कत नहीं हो रही है। और मैं फिर डुबकी लगाता हुआ, डुबकी लगाकर अब मैं बाहर आता हुआ और अब हम बाहर निकलते हैं। ये छोटा सा बच्चा, इसको नहलाना था तो इसको भी नहलाया है और काफ़ी डर भी रहा है, लेकिन डुबकी लगाई है इसने, काफ़ी सराहनीय कार्य है। अब ये देखिए एक औरत तैर के जाते हुए, क्योंकि इसको जल्दी जाना है इसलिए चल के नहीं, ये तैर के जा रही है। तो मैं अपना तौलिया लेकर अब बाहर निकलूँगा और फिर हम तैयारी करेंगे कि किस तरीके से हम क्या करते हैं। तो थोड़ा सा चेंजिंग क्लॉथ्स, और लोग बच्चों को भी साथ में लाए हैं और बच्चे भी सुबह सुबह इतनी उठ जल्दी उठना बच्चों के लिए मुश्किल होता है, लेकिन फिर भी बच्चे आए हैं क्योंकि एक उत्साह है। मैंने शर्ट पहनी और अब हम आपके सामने कुछ बयां करेंगे। बयां करने से पहले अभी पट्टियाँ खोल रहा हूँ मैं। उंगली में चोट लगी थी तो पट्टी बंधी हुई है।
तो दोस्तों हमने अभी स्नान कर लिया है इस घाट में और हमने आपको वीडियो दिखाया और बदकिस्मती से या खुशकिस्मती से मुझे चोट लग गई थी, तो ये चोट चोट की पट्टी है जिसे कि निकालना ज़रूरी है क्योंकि गीली हो चुकी है और गीली पट्टी में गीली पट्टी अगर काफ़ी देर तक रहेगी तो दिक्कत है। तो अभी दिन काफ़ी निकल गया, भोर हो गई है, सुबह हो गई है, अभी सूर्य देवता नहीं निकले हैं। सूर्य देवता जैसे ही निकलेंगे फिर आपको जो भी इसकी कार्रवाई होगी, क्योंकि मुझे ज़्यादा आइडिया नहीं है इस चीज़ के बारे में, लेकिन आपको दिखाया जाएगा, बताया जाएगा और सारा वृत्तांत, क्योंकि फर्स्ट टाइम है, पहली बार अगर कोई चीज़ करते हैं तो उसमें थोड़ी कमियां होती हैं, वो आगे सुधारी जाएंगी। क्योंकि छठ पूजा अगर एक बार शुरू कर दी तो उसको कुछ सालों तक कम से कम निभाना होता है, पाँच सात दस सालों तक निभाना होता है, तो वो ज़रूरी है। तो अभी शुरुआत कर दी है तो जाहिर सी बात है कि आगे फिर आपको छठ पूजा की और तस्वीरें और वीडियो आपको दिखाई जाएंगी, बताई जाएंगी। ये मेरे ख्याल से पता नहीं क्या दिक्कत है, नहीं निकल रहा है ये। ओके, अब इसको हमें खींच के ही निकालना पड़ेगा।
तो अभी सूर्य देवता के निकलने का समय जो है वो छः बजे के आसपास का था, आ, लेकिन छः बज चुके हैं और वो अभी तक आए नहीं है। जैसे कि आ, हमारा होता है करवा चौथ के समय स्त्रियां चांद का इंतज़ार करती रहती हैं और चांद देवता भी काफ़ी देर के बाद निकलते हैं। तो उसी तरीके से आज सूर्य देवता हमें काफ़ी इंतज़ार करा रहे हैं और इंतज़ार का फल मीठा होता है, तो ये आपको पता ही है। ये पट्टी निकल नहीं रही है और फिर आपको दिखाएंगे कि कितनी गहरी चोट लगी है हमें। और ये देखिए, तो ये देख तो देखिए ये है दर्द भैया, इतना बड़ा, और घाव अभी थोड़ा सा भर चुका है, लेकिन चोट लग गई थी काफ़ी। हम इस पे ऑइंटमेंट लगाएंगे, ऑइंटमेंट लगाने के बाद थोड़ा सा पानी से बचाव होगा। अभी थोड़ा सूख जाने देते हैं।
जो कि गीली हो गई है और गीली पट्टी से थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है। ये हमारा छोटा सा बेबी जो कि अब सुबह सूर्य देवता जब निकल गए हैं तो इसको भी अर्घ देनी है, मुझे भी अर्घ देनी है। तो अब इसको ले जाते हुए, और इसकी माँ ने इसे बुलाया। छोटे बच्चे बड़े प्यारे होते हैं, क्यूट होते हैं, तो इसको खिलाने का मन करता है बार बार। तो कल शाम से बच्चे को इसने छुआ नहीं है, तो बच्चे को पहली बार काफ़ी वक्त के बाद, चौबीस घंटे के बाद हाथ में लेते हुए, तो काफ़ी उत्साहित, काफ़ी आनंदित, काफ़ी खुश लग रही है। बच्चा भी माँ को देखकर काफ़ी खुश है क्योंकि दो रात से ये मेरे साथ सो रहा है। तो इसको हाथ में लेके, गोद में लेके इसको दिया। अब अर्घ अर्घ पहले मैं दे रहा हूँ, फिर बच्चे को दिलाएंगे। तो वही दूध को पान के पत्ते भी गिराया है, फिर एक चक्कर लगाया है और चक्कर लगाने के बाद फिर पानी गिराना, फिर चक्कर लगाना, ऐसे ही चार पांच चक्कर लगेंगे। और ऐसे ही जितने भी लोग यहाँ पे घाट पे आए हुए हैं इनके साथ सबको अर्घ देनी होती है, तो सबका ज़रूरी है देना। थोड़ा सा और पर्व से ज़्यादा कठिन होता है क्योंकि यहाँ पे पानी में इतनी देर तक खड़े रहना, और अगर पोखर, तालाब कीचड़ भरा है या फिसलन है तो और ज़्यादा दिक्कत, पैर दुखने लगते हैं, दर्द करने लगते हैं और चक्कर लगाना भी <laughs> काफ़ी मुश्किल होता है। और सबसे बड़ी बात कि इतने भार को हाथ में रखना, ये भी एक बड़ी चीज़ है। तो ये देखिए छोटा सा बाबू अपने हाथों से अर्घ देता हुआ ग्लास में दूध, और मैंने इसको पकड़ रखा है ताकि ग्लास ना गिर पाए। तो precaution is better than cure, जो आपने सुना ही होगा। चलिए, अब इसका काम ख़त्म हो गया। अब वो छोटा सा बच्चा जो अभी नहाया था वो अब अर्घ दे रहा है। एक्चुअली उसकी बड़ी मम्मी लगेगी, मतलब ताई, ताया ताई। हरियाणा में और नॉर्थ के एरिए में ताया ताई कहते हैं, और ईस्ट यूपी और इधर बड़ी मम्मी बड़े पापा, चाचा को तो चाचा ही कहा जाता है। ये औरत का भाई जो कि अर्घ दे रहा है और एक और भाई है वो भी अर्घ देगा। तो उसी तरीके से वही चक्कर को पूरा करते हुए बार बार। और ये और लोग भी ये इन्होंने जिन्होंने चक्कर पूरा कर लिया है वो अपनी ईख को निकाल रहे हैं, जिन जो कि पानी में खड़ी हुई थी, और ईख निकाल कर उसके पत्ते जहाँ से निकलते हैं वहाँ से उनको तोड़ के पानी में ही रख दिया जाएगा, फेंक दिया जाएगा और सिर्फ गन्ने को घर ले जाया जाएगा। तो सभी लोग वैसे ही शुरुआत करते हुए, और ये भाई आया, बड़ा भाई, जो कि अर्घ दे रहा है दूध से। फिर वही चक्कर, फिर वही घूमना, और ये चक्कर पे चक्कर काफ़ी लंबे हो जाते हैं। हाँ, तो भार थोड़ा सा और इसको मुश्किल बना देता है, लेकिन क्या किया जाए, बात तो सही है लेकिन करना भी ज़रूरी है। अब इस भार को उठाया और लेकर इसको फलों की टोकरी में रखा गया। फलों की टोकरी के बाद इसने सूर्य देवता को दूध दिया, ग्लास को खाली करके अभी एक पानी से बाहर आएंगी और ये धूप दीप काफ़ी अच्छा दिखता हुआ, और अपने ईख के गट्ठे को वापस लाने के लिए दूसरे की मदद ली।
और फिर वही काम, एक एक के गट्ठे से जो पत्तियां निकली हुई हैं पत्तियों को अलग किया गया और ईख को, साबुत ईख को अब ले जाया जा रहा है, जो कि घर ले जाया जाएगा। ये उठा के किसी अपने छोटे भाई को पकड़ाया है और अपनी बहन को हाथ देते हुए, जो कि हाथों के सहारे से ऊपर आ रही है। फिसलन होती है तो ध्यान रखना ज़रूरी है। कोई भी पर्व करे, कोई भी काम करे, प्रिकॉशन बहुत ज़रूरी है। इसी तरीके से ईख को तोड़ते हुए, ईख के पत्तियों को अलग करते हुए, और ये देखिए ये नज़ारा, जो कि एक व्यक्ति बचा हुआ है अंदर, जो वहीं पे पत्तियों को तोड़ रहा है, अलग कर रहा है। और एक छोटा सा हवन, सूक्ष्म सा हवन किया जाना है, जो कि आम की लकड़ियों को जलाकर थोड़े मंत्रों को बोलकर संपन्न किया जाएगा। तो अब हम कर रहे हैं इसको, ये भी लास्ट में ज़रूरी है। किसी को जो मन्नतें होती हैं उनके लिए हवन करना ज़रूरी होता है। और उसके बाद ये दीपक को पानी में प्रवाहित करते हुए, जल में प्रवाहित करते हुए, और लोटा या कलश जो था उसके पानी को उसी में डाल दिया और इसमें नया पानी भर के ले जाया जाएगा, जिसको कि दरवाजे पे गिराया जाएगा, ये जल से धोया जाएगा। ये हमने भभूत को उसी में डाल दिया और ये लगाते हुए भभूत भी ज़रूरी है।
तो दोस्तों, जैसे आपने देखा कि छठ पूजा का पर्व संपन्न हुआ हमारे कोशिशों से और फर्स्ट टाइम था। और पीछे आप देख रहे होंगे सब अपना सामान उन्होंने उठा लिया है, पूजा कर ली है, पूजा अर्चना कर ली है, उसके बाद सब जाने हैं। और जाते समय थोड़ी सी भीड़ है और इसको हम लोग एक कोशिश की कि आपको दिखाएं कि किस तरीके से ये पर्व मनाया जाता है, इसकी महानता के बारे में, इसकी महत्ता के बारे में, इसके महत्व के बारे में हमने आपको बताया। और आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरीके से फेस्टिवल और इस तरीके से गांव से जुड़ी हुई चीज़ें, जो गांव से जुड़े हुए जितने भी पर्व हैं और ये सारी संस्कृति है, संस्कृति के बारे में पता चले और आप गर्व महसूस करें। ये देखिए, हम आपको इसके साथ ले चलते हैं और साथ में चलने का समापन का भी वीडियो ये लगभग ख़त्म ही हो गया, लेकिन फिर भी रास्ते में चलते हुए इसका वीडियो बनाते हैं, दिखाते हैं आपको इस तरीके से। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, बाय, जय हिंद, धन्यवाद।
ये फिर डाल को उठाते हुए, टोकरी को उठाते हुए, जिसके लिए चार पांच लोगों का होना ज़रूरी है, तो सबने मदद की, सबने हाथ लगाया और डाल को उठाकर अब ये चल रहे हैं हम लोग। और अब घर जाया जाएगा जब काम संपन्न हो गया है, ख़त्म हो गया है और अब हम जा रहे हैं।
ज़्यादा समय भीड़ हो गई है क्योंकि सब लोग एक साथ ही निकले हैं, तो थोड़ी सी दिक्कत होगी निकलने में, लेकिन ज़्यादा लंबा रास्ता नहीं है, छोटा सा ही है तो दिक्कत नहीं होगी। ये लोग जो आए थे तिरपाल को लेकर, जहाँ पे बैठने के लिए इन्होंने बिछा रखा था, उसको लपेटते हुए और ये वापस जाते हुए ये जो घाट या जो पोखर है, देखिए इस तरीके का नज़ारा। जैसे कि हमने बोला था भीड़ हो गई है और काफ़ी स्लो हो गया है लोगों का जाना, लेकिन छोटा सा ही रास्ता है तो कोई ज़्यादा बड़ी दिक्कत नहीं होगी। तो धीरे धीरे चलते हुए, किनारे से चलते हुए लोगों ने ईख को पकड़ रखा है अपने हाथ में, किसी ने टोकरी को पकड़ रखा है, किसी ने बच्चे को, तो किसी ने कुछ सामान को। काफ़ी अच्छा एक मेले जैसा ही लग रहा है। और ईस्ट यूपी और बिहार में इसको बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। बहुत ही ज़्यादा इसकी महानता होती है, महत्वपूर्ण होता है ये पर्व। और ये देखिए टोकरी को लाया, लेकिन उसके नीचे कुछ रखने के लिए नहीं था, तो अब रखा गया है और अब ये चल रहे हैं। छोटे छोटे बच्चे भी आए हुए हैं साथ में, क्योंकि एक तरीके से हर्ष का माहौल होता है, हर्षोल्लास होता है, उन्माद होता है लोगों में। तो उस उन्माद को कंटिन्यू करते हुए अब ये वापस चलते समय रास्ते में, क्योंकि मेन रास्ता है, रोड है, तो गाड़ियाँ आ रही आ जा रही हैं, तो थोड़ा सा उनसे बच बचा के। और जैसा पिछले <laughs> वीडियो में था कि भाई फ़ोटो ज़रूरी है, कुछ हो ना हो फ़ोटो ज़रूर होना चाहिए, उससे ये पता चलता है कि हम वहाँ मौजूद थे, हम गए थे और हमने पर्व मनाया। तो ये देखिए छोटे छोटे बच्चे पीछे भी और ये आगे जाते हुए ये एक ग्रुप हमसे आगे है और हम पीछे पीछे, पीछे में सबसे आगे है एक उसका भाई, उसके पीछे उसकी बहन, उससे आगे एक और भाई जो कि एक को ले जाता हुआ, और रोड की दूसरी साइड में हम, मतलब मैं जो कि इस वीडियो को बना रहा हूँ। ये देखिए, अब आपको मैं <laughs> दिखाई दूंगा।
मेरी प्रेजेंस थोड़ी सी कमी है, लेकिन क्या करें।
सो गाइस, ये हम लोग छठ पूजा कंप्लीट करने के बाद वापस आते हुए ये रास्ते का व्लॉग, और हमने कोशिश की कि आपको काफ़ी चीज़ें दिखाएं। और ये देखिए पीछे गांव में किस तरीके से लोग जा रहे हैं, जाते हुए। और इधर आप देखेंगे ये मेरे आगे जो है वो लोग जा रहे हैं गांव में इस तरीके से। ये आपके सामने नज़ारा जहाँ पे लोग मंदिर पे, तो यहाँ पे सभी लोग अपने मंदिर पे इंतज़ार करते हुए ताकि उनकी बारी आए वो और वही अपने सामान को जो है लोगों को भगवान को अर्पित करके उनसे आशीर्वाद लेके वो आए। हाँ
कि पूजा अर्चना मंदिर में भी ज़रूरी है, तो मंदिर में माथा टेकते हुए, ज्योति प्रज्वलित करते हुए।
दोस्तों, हम अभी आ गए हैं काली माता के मंदिर। आप पीछे देख रहे होंगे काली माता के मंदिर है, जहाँ पे लोग अर्घ देने के बाद, पूजा करने के बाद यहाँ पे मंदिर में अपने सामान को अर्पित करते हुए उनसे आशीर्वाद लेते हुए और पूजा अर्चना का फिर एक छोटा सा एग्जाम्पल यहाँ पे ये पीछे देख रहे होंगे, ये सारे लोग हैं जो पूजा अर्चना कर रहे हैं। और इसके बाद फिर घर जाया जाएगा और घर के बाद जो प्रसाद है या जो भी फल वगैरह चढ़ाए गए उनको फिर वितरित किया जाएगा। हम आपको इस वीडियोस के माध्यम से यही बताना चाहते हैं कि किस तरीके से लोग पूजा अर्चना श्रद्धा भाव से इस छठ पर्व की पूजा करते हैं और अपने लोगों से जुड़ने का, अपने लोगों को एक साथ उनके साथ बिताने का, अपना स्नेह प्रेम एक दूसरे से दिखाने का, दर्शाने का यहाँ पे काम होता है। तो छठ पर्व की महानता है। तो आज छठ पर्व दो हज़ार बाईस जहाँ हम दिलदार नगर रक्सहा, ग्राम रक्सहा, दिलदार नगर, गाजीपुर, उत्तर प्रदेश, इंडिया। और आज के लिए इतना ही। और फिर अभी लगभग समाप्त हो गया है हमारा ये प्रोग्राम। और उसके बाद अभी दिखाएं किस तरीके से अगर प्रसाद वितरित होता है तो किस तरह से लोग उसको वितरित करते हैं, किस तरीके से उसका आ, सेवन करते हैं।
तो हम इस सड़क के बीच में, सड़क के उस पार हैं और ये काफ़ी बड़ा मंदिर है। पहले छोटा सा मंदिर था, जब हम बचपन में बहुत छोटे थे तो मंदिर था, तो लेकिन अब काफ़ी बड़ा मंदिर बन चुका है, गेट है, बाउंड्री हो चुकी है और इस तरीके से अच्छा बन चुका है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं। और भाई बार बार एक बात की जाती है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि और इस तरह की मिलते रहें। ये अब सामान को लेके जाते हुए रोहित कुमार जी। तो ये जय माता काली का मंदिर, और इस मंदिर में पूजा अर्चना करने के बाद सारी औरतें जो हैं जिन्होंने छठ पर्व किया था वो अब घर को वापस जाते हुए, और ये छठ पूजा का समापन समापन के बाद ये लोग जाते हैं।
भाई अपनी बहन के साथ जा रहा है, देखने में तो अकेले लग रहा है लेकिन सभी लोग साथ में। ये देखिए पीछे, तो यहाँ पे कोई अकेला नहीं रहता, सब लोग साथ में चलते हैं, आस पड़ोस, दोस्त यार, नातेदार, रिश्तेदार सब। अब हम घर के नज़दीक आ चुके हैं। अब यहाँ से हम मुड़ने वाले हैं, मुड़ के मुड़ने के बाद हमारा घर आ जाएगा, एक गली छोड़ के। तो ये मेन रोड, और मेन रोड से मुड़ते हुए सर्विस रोड पे, यानी जो गांव की तरफ जाता है रास्ता, उस रोड पे आगे आगे भाई डाल को लेकर चलते हुए, इसको डाल कहते हैं, दौरी कहते हैं एक्चुअली, तो आप इसको समझ जाएं। हाथों में लोटा, लोटे में पानी, गोबर का पानी लाते हुए। और ये अब जो हमारा घर आ गया है उसमें हम मुड़ रहे हैं। उस पतली सी गली, बहुत छोटी सी संकरी गली है, लेकिन गांव में ऐसा ही होता है, कई जगह चौड़ी, कई जगह पतली, लेकिन गलियां होती है कि क्योंकि थोड़ा ज़मीनी इशू होता है। तो ये अब हम आ गए हैं, देखिए कि धूप निकल चुकी है आते आते, और ये पानी को गिराया जा रहा है दोनों कोनों पे, चौखटों पे, दरवाज़ों पे। और उसके बाद दरवाजे पे एक चीज़ लगाई जाएगी जो इस बात का सबूत होगी कि इस घर में छठ छठ मनाई गई है, छठ की पूजा हुई है। और अभी मिल नहीं रहा है तो थोड़ा कोशिश कर रहे, ढूंढ रहे हैं, और ये देखिए फाइनली मिल गया। अब इसे हल्दी के घोल में लगाकर चिपकाया जाएगा। पहले हल्दी के लेप से हाथों का चिन्ह बनाया जाएगा। तो ये हाथों का चिन्ह बनाया।
और उसके बाद ये जो लाल रंग का जो कॉटन टाइप में कपड़ा है उसको ये हल्दी में डुबा के इसको चिपका दिया गया है। तो ये ये दर्शाता है कि यहाँ पे छठ छठ पूजा हुई है। तो इससे हमें अंदाज़ा लगता है। तो सभी घरों के आगे लगा रहता है, तो आप ये <laughs> पता लगा सकते हैं कि इनके घर छठ हुई है और इनके घर नहीं हुई है। तो ये ख़त्म करने के बाद आप घर पे आ गए हम लोग, और घर में ये भाई जो कि डाल दौरा को लेकर गया था, और ये वापस जहाँ से डाल उठा था इसको फिर वापस वहीं पे रखा जाएगा। तो ये यहाँ से उठाया गया था और यहीं पे लाके इसको रखा गया है। इसमें सारे फल वगैरह हैं जो कि अब प्रसाद के रूप में सबको बांटे जाएंगे। ये एक छोटा सा सीन जो बच्चा खाना बना रहा है, खाना नहीं बना रहा है, सिर्फ वो आँच को थोड़ा हवा दे रहा है। तो ठंड काफ़ी हो चुकी है तो शाल ऑर्डर किया। और ये छोटा सा बच्चा जो काफ़ी दिनों के बाद, मतलब दो दिनों के बाद, लगभग चौबीस या छत्तीस घंटे के बाद अपनी माँ से मिलता हुआ, क्योंकि माँ इसको दूध भी नहीं पिलाती है, अपना बाहर का दूध ही पीता है और माँ से दूर रहता है। तो जाहिर सी बात है, मिलकर ये भी खुश है, माँ भी खुश है। ये भाई साहब, बड़े भाई साहब चाय पीते हुए, अब बहन ने भी चाय पी है पहली बार काफ़ी वक्त के बाद। और इस तरीके से ये संपन्न होता है। थोड़ा सा हल्का सिर में दर्द भी शुरू हो गया है।